तो सर्क्षिन नमबर 47 को अगर आप ध्यान से देखें तो यहां लिखा हुए calculate the amount of manan monthly drawing देखो कमाल का question है यहां पर कहरे जी manan का monthly drawing निकाली है इस बर interest on drawing नहीं पूछ रहे वो आप से पूछ रहे monthly drawing manan ने कितना किया है यह बता हुआ for the year ended 31st March 2023 in the following alternative cases when partnership deed allow interest on capital at the rate of 10% परना केरे जी वो partnership deed है न उसमें interest on capital जो है वो 10% sorry interest on drawing जो है वो 10% परना मैं इफ interest on drawing drawing given आपको केरे इफ interest on drawing is 1950 withdraw fixed amount in the beginning of each month अगर हर महीने के starting में पैसे withdraw किये गए वो भी fixed withdraw किये गए तो अगर fixed amount withdraw किया जाता है beginning of each month तो आप product method लगाते हैं या average period method यूज करते हैं average period method यूज लता है अब fixed month अगर fixed amount beginning में every month निकाला जा रहा है तो उसका average period क्या होता है याद है आपको उसका होता है six point five क्या होता है six point five अब उसमें interest आपको पहले दे दिया amount आप से पूछ रहें यह इस question के खासियत है तो आईए case one हम लोग solve करते है 47 बहुत अच्छा कोशन है यह इसमें तो नहीं लेकिन mcq के format में यह question आ सकता है आपका तो बहुत सिंपल आपको कैसे करना है सबसे पहले जो interest आप निकालते थे उसी formula को आप लगाएंगे मेरे साथ साथ कीजिएगा interest on drawings is equal to total amount total amount withdraw यह total amount total amount withdraw multiply by rate multiply by average period upon का 12 तो बहुत टोटल amount हमारे पास नहीं है total amount हमारे पास नहीं है अच्छा जी total amount के बारे में भी ध्यान दो मनंस monthly drawing पूछ रहे हैं वो वो आपसे पूछ रहे है monthly और यह जो withdraw किया गया है जो drawing हुआ है हर महीने हुआ है हाँ या ना तो इसका मतलब total amount जो भी रहेगा पर month का जो भी amount रहेगा वो कितने से multiply होगा 12 से तो total amount आएगा है कि नहीं आएगा हाँ या ना भूलो आ जाएगा से उसके बाद rate कितना percent equation में आपको दिया है बिटा दस परसे तो अगर मैं यह दस परसेंट को इस तरीके से लिख दूँ चलेगा कम अब बताव average period ऐसे question में कितना है 6.5 और interest on drawing question में आपको अल्लेडी calculate करके दे रखा है बच्च अब कितना है one nine five zero और बोलो ने समझ में आ रहा है तो भाई अब इससे solve कर लेते हैं बहुत सिंपल से है वैसे तो यहाँ पर तो यह हम काड़ देते हैं ठीक है जी अब यह जो बच्रा 65 अपॉन हंडिड अपर मंत बच्रे बिट्टा इधर ध्यान दो इधर ध्यान दो यह one nine five zero जो है अपने ड्रोइंग्स पर मंट ड्रोइंग तो अब इसको कर लीजिए बिटा सॉल इसको बहुत सिंपल पांच के टेबल से हटाईए इसको तो गुरू जी यह 65 इससे जा रहा है त्री डाइमस में तो यह वैल्लियू आगे जी थ्री थ्री थाउसन पर मंत इसने पूछा था ड्रोइंग्स समझ में आगे बात फर्स्ट वाली तो क्या आप मुझे सेकंड करके दिखाएंगे खुछ से आए जी फिर से हम फॉर्मले को यहां से उठाते हैं चले जी सेकंड सिच्ट्रीशन पर आजाएं बिटाजिक कर लिया है सेकंड सिच्ट्रीशन में देखें लिखा हुआ हाई तो मुझे ब्ताओं रोहिंस कितना है ऐगल किई चोवशनेंट केंट्रस्ट कीइंटाओंड ट्टल्वान्ड विट्रॉट कितने हैं ट्स फॉटर से अब जो कुर ट्राइंग्स कुछ ऀिए जोएंग्स पर मंथ multiply by 12 rate कितना पुसंद था average period क्या है क्योंकि इस question में देखी इनों ने लिखा है fixed amount in the middle middle में होता average period क्या होता है 6 इससे solve करेंगे तो बहिए 12 चला गया आपका यह यहां से चला गया तो यह आया जी 24 सू 10 जो divide में है यह multiply में आ जाएगा और यह जो 6 है यह यहां जाएगा सही बात असे अब इससे solve करेंगे 4 तो कितना आएगा सरी 4000 रुपे आगे यह क्या आगे आपका drawings पर मंथ तो यह इन्होंने आपसे पूछा था बता यह बात समझ में आ रही है आपको अब आएए से 3rd situation पे बताओ फिटा 3rd वाली जो situation है वो क्या है वो कहतें इंट्रेस्ट और ड्राइंग जो है वो 2750 है फिक्स रमांट अट अट अफ इच मंथ तो सरी यह आपका फॉर्मॉला तो ही रहेगा बस आपको यह समझना होता है period method कौन सा लगना है अब इसमें बताओ यह total amount निकालने का तरीका यह है जो आपका पर मंद का drawing है वो आएगा यहाँ पर पर मंद जो drawing किया है आपने उसको आप multiply करते है 12 से total amount आ जाता है rate question में given है 10% और यह 12 average period end of every month है यह तो यह आजाएगा जी 5.5 और total interest total interest है 2750 2750 अब इससे solve कर लीजिए यह 12 से 12 चला गया आपका यह जो है यहाँ पर appointment 10 आएगा इससे यह कड़ गया तो अब value अगर मैं देखों तो 2750 को 100 से multiply करना पड़ेगा और upon में मुझे 55 लिखनी पड़ेगे पटा यह आजाएगा सर आपका per month drawings अब इससे solve कर लीजिए अप 55 को 5 times में जा रहा है यह जा रहा है सरी है तो यह आया जी आपका value 5000 रुपे पर month क्या बात सही है यह बदाई ससाही समझ में आ गया यहां तक अरे बिटा यहां तक हो गया अब आईए question number 48 पे चलते हैं हम लोग इससे नमर फॉर्टी इट सर, question number 48 में लिखा हुआ, calculate the amount of ship quarterly drawings for the year ended 31st March 2023 केरे जी, आपको quarterly drawings बताने हैं, कैसे बताने हैं सर, quarterly drawings इस बात का आपको ध्यान रखना पड़ेगा, कि यह आप से quarterly drawing पूछ रहे हैं और आगे इन्होंने लिखा, कि interest on drawing जो हमारे 12% है और drawings की value अगरे दीदी है तो चली पहले तो quarterly drawings की journal, oh sorry, interest निकालने का formula क्या है, वो लिख लेते हैं पहले तो formula का, यह लो सर, quarterly भी आप withdraw करेंगे, तो formula तो यही होगा, बस change क्या आएगा इसमें एक तो आपका average period यह, यह बस amount जो है, आपका withdrawal भी यह है, quarterly है तो आपको दिमाग क्या लगाना है क्या, quarterly amount जो drawing हो रहा है, quarterly drawings quarterly drawings को आप कितने से multiply करते हैं, food से, तो total amount of drawing आ जाता है total amount of withdraw यह drawing आप ऐसे लिख सकते हैं, अच्छा rate कितना percent question ने इस बार दिया है बिटा अब आएए जी average period की अगर मैं बात करूँ, यहाँ question देखिएगा, क्यरा if the interest is 1500, क्यरा जी interest 1500 हो है, वो लिख लो, चलो जी लिख लिया फिर कहते हैं, he withdraw fixed amount in the beginning of each quarter, हर quarter के beginning में पैसे निकाल रहे है, बिटा हर quarter के beginning में पैसे निकालेगा, average तो 6 होता है quarter के beginning पे जाना है, तो 1.5 प्लस करना पड़ेगा, और इदर जाना है, end में जाना है, तो 1.5 को आपको minus करना पड़ता है ठीके जी, यही करते हैं न हम लोग, तो बदाएए सर यहाँ पे कितना आएगा, यहाँ आएगा सर 7.5 अब इसमें solve क्या करना है, सर यह 0.5 को अटा के upon 10 कर सकते हैं आप, और सर यह जो 12 से 12 आपका कट जाएगा और बाकी आप solve करें, कैसे करेंगे, यहाँ लिखेंगे सर फिफ्टीन हंडिड़, अप पॉन में हंडिड़ है तो इदर आके multiply, और वहाँ पे 4 है, और multiply में यहाँ 75, यह दो value इदर आ गई, और यह आया आपका निकल के quarterly, quarterly drawings निकल के आ जाएगा, जो question ने आपसे पूछा ह इसको solve करेंगे आप, बदाएजी, जब इसको आप solve करने जाएंगे, चार को 100 से, तो यह 25 आएगा सर, 25 को अगर आप काटेंगे, 75 से तो यह कितना आएगा, 3, अब 3 को 1500 से, तो कितना आएगा सर, 5, तो यह value कितनी आई निकल के आपकी, 500, कितनी आई बिड़ा, 500, यह कुछ और आ रहे है, कोई value उमने, अच्छ, अच्छ, action में divide नहीं, वो एक mistake यह work, कि 10 जो upon में था ना, यहाँ पे, यह 10 और यह 100 मिला के, 1000 आना था, यहाँ पे, यहाँ कितना आना था, 1000 आना था बिटा यह, चाहिक है, समझ गे मेरी बात को, तो यह value हो जाएगी आपकी 5000, यहाँ जी quarterly drawings, समझ में आगे बात, यह case one था हमारा, अब आए सर, case second पे, if the interest on drawing is 1200, इस बार interest on drawing 1200 दे दिया, middle of each quarter है, middle of each quarter में कितने मन्त average period होता है सर, 6 मन्त का, तो आए जी, same question, second case के लिए, यहाँ पे जो interest आपको given है, सबसे पहले उस पे ध्यान देजिए, 1200 का interest है, आपने यहाँ पे 1200 लिख लिया जी, total amount कैसे निकाला जाता है, तो जो भी quarterly withdrawal है, quarterly drawings है आपका, उसको आप multiply करते हैं ते 4 से, तो इस से न आपका total amount of drawing आ जाता है, फिर आप multiply करते है rate से, rate कितना percent है सर, 12%, अब फिर यह upon में 12 और average period है 6, तो उसका 6 आएगा, आएगे जी, इसको solve करें अगर, ये 12 से 12 चले गए, बाकी जो बजगे है उसको as it is रहने देते हैं, यहां लिया थे, 1200, अब पॉन में जो है, उसको 100 यहां लिया आए, और ये 4 into का 6 आगया जी, यहां पे लिखा हमने quarterly, drawings, quarterly drawings क्या आएगा, बताओ, 5000 कैसे आ जाएगा सर इस बार, फाइव ही आ रहे हैं, चलो जी, ये भी 5000 आया, चलो, समझ में आगे बात, दो हो गया सर, अब आजाए थर्ड पे, अगर थर्ड की बात करूं सर मैं यहां पे, तो थर्ड में अगर आप चेक करेंगे, तो interest on drawing 900 है, और end of each quarter इसका मतलब 4.5 मंस का average निकलेगा, तो यह आया जी 900, quarterly drawings, multiply भी rate में आपके पास है 12%, average period में 4.5 upon 12, 900, और इसको solve करें, quarterly drawing into four भी आता है, total amount withdraw में, जब आप निकालेंगे, total amount तो कैसे आएगा, जो quarterly withdraw वो उसको 4 से multiply करना पड़ेगा, तो बिटा quarterly withdraw तो अपने को पता है नहीं, तो यहाँ पर लिखेंगे quarterly drawings ऐसे ही, into का जो four है, उसको solve करें, आए जी solve करते हैं, 12 से 12 चला गया, यह point जो है, इसमें upon में 10 आ गया जी, तो उपर में आप चेक करिए, यहाँ 45 बज़ गया, यहाँ 4 बज़ गया, यह multiply में है, यह 10 और यह 100 यह divide में है, तो जब opposite side जाएगा तो यह 1000 हो जाएगा, और इसे divide वाले को ले लेंगे हम, और यह आ जाएगा, जी 12, और सुरी, यह आएगा सर्फ 4 into का 45, यहाँ पर लिखा, जी हमने quarterly drawings, amount इसे solve कर लेती, 45 दून अनब्बे, 24, 5, तो यह amount आगया, जी आपका 5000 रुपे कर, quarterly drawing, तो यह simple सा question है, formula में put करके सारी चीज़े निकल कर आ जाती है, हमारी, यह भी हो गया, जी 48 में, आएगे से, 49 देखते हैं, प्यूश, हरमेश, अतुल, और पार्टनर्स, each partner regularly withdraw 20,000 per month as given blue, कि हर पार्टनर 20,000 रुपे withdraw कर रहा है, ध्यान से समझना इदर, 20,000 रुपे withdraw करता है, per month as given blue, per month withdraw कर ले, लेकिन कब withdraw कर रहा है, यह नीचे की question में given है, कि मान लिजे, जो ब्यूश है ना, वो beginning of every month withdraw करता है, अगर beginning of every month withdraw करता है, तो average period कितना होगा sir, 6.5, हरमेश, विड्रो करता है, middle of every month, इसका क्या होगा बिटा, 6, अतुल, विड्रो करता है, end of every month, कितना आएगा इसका, 5.5, अब question कहते हैं, और अतुल का ये है, determine the rate of interest charge on drawings, आपको rate of interest निकाल के बताना है, कि कितना percent का interest लगा हुआ है, इस question में, तो आएए, 49 को solve करते हैं, same तरीका होगा, यहाँ पे भी solution का हमारे पास, यह interest on drawing का formula, average period में बिटा, इसमें जो जो value given है, वो लिख लिजी, जैसे question ने, आपके सामने interest on drawing दे रखा है, और हम बात कर रहे हैं, किसकी, हम बात कर रहे हैं, first में कौन है भई, प्यूश की, तो हम A, A का निकाल रहे हैं, यह है प्यूश, ठीक है sir, प्यूश का interest on drawing कितना है, 15,600, तो आप बिटा यहाँ पर interest on drawing की value लिखो, यह आया जी, 15,600, total amount withdraw, equation में given बिटा, वो कह रहे है, पीस हजार रुपे पर मंद निकाल दिये, तो बही, पीस हजार into का, कितना करूं बताओ, 12, अब यह रहेगा, आपका rate यहाँ पे, और यहाँ रहेगा, average upon 12, तो यहाँ पे average period में ने क्या बताया था, आपको per month withdraw कर रहे हैं, तो कितना हैगा sir, 6.5, चलो जी, इसको जब solve करेंगे आप, तो यहाँ पे जो rate था ना, आपका उसके नीचे 100 लगा लेंगे, तो percentage आपका निकल क्या जागा, percentage में जब करना है तो, अब आए इससे solve करते हैं, सबसे पहले जो point है, इसको upon में लिया हमने, और इससे solve करना start करेंगे, तो भई मुझे यह दिख रहे है, 12 से यह 12 जा सकता है, यह 2 0 है, और यह 0 मिलाके यह 3 हो जाएंगे, तो यह 3 0 इससे चले जाएंगे, अब यह 20 और 65 इदर है, इदर 15600 है, तो आप 15600, 15600, और यह 20 जो upon में हैं आपका, नहीं upon में, बाबो उदर multiply में इदर क्या आए जाए, बाबो वही कह रहा था, कितना आ जाएगा यह 20, और इदर से आ जाएगा 65, और इदर क्या हो जाएगा आपका rate, तो solve करो इसको बिटा बताओ, तो बहीं नेचे में, एक 0 से आपका यह 0 जा रहा है, अब इसे और solve करोगे तो यह आया जी, सॉरी, इसको आप ऐसे करो, 15, 60, upon में, 130, है ना, तो यह 0 से और 0 चला जाएगा आपका, ठेके, 13, 1 जा 13, 13, 2 जा 26, क्योंकि rate में हमने percentage already ले लिया था, upon 100 कर दिया था, तो यह rate कितना आया हमारे पास, 12% आया से, आई बस समझें से, 49 का यह कर लिया, इसी तरीके से हम चलेंगे, 49 के B पे, B में भी same formula हम put करेंगे से, अब यहाँ पे B में, आप इसे चेक करोगे तो, जो second part है, हरमेश का, हरमेश 6, middle of every month, जो है 6, आएगा इसका average period, और interest on drawing इसका है, 14,400, तो बाबो, यहाँ पे लिख लिएंगे, हम 14,400, और amount जो withdraw हो रहा है, वो 20,000, middle of every month है, लेकिन निकाला तो फिर भी बारा-बार गया होगा, rate कितना है, पता नहीं सर, इसका percentage लेना है, तो rate upon 100 करना पड़ेगा, average period है बिटा, 6 upon 12, तो बिटा, यह 12 से 12 चला गया, 20 से आपके यह 20 चले गए, अब इससे अगर solve करेंगे, तो यह आ रहा है, 200 into का 6, into का rate, यह आ रहा है, बिच्छे, 1400, बिटा, यह जो 1400 आया ना, इसे upon में इधर लिख लो, 200 into 6, और यह 206 को भी खदम कर दो, अब यह आ जाता है, 6 दो ना 12, तो अब गर solve करना रहा है, 144 upon 12 आ रहा है, तो rate तो अब तो निकाली लेंगे, 12 का square है यह, कितना है सर, 12 परसन, सही है सर, यह step समझ में आ रहे ना, चलो, अब next, उस पे चले आएंगे वे, C वाली situation पे, C में interest किसका निकाल रहे थे हम लोग, कौन था वो बंदा, C वाली situation जो है, 3rd वाली situation हमारे पास, अतुल की है, 5.5, end of every month में पैसे विड्रो किये गए, अच्छा, amount का interest चेक कर लेते हैं, 13,200 है सर, आउसर, यहां पे लिख लेते हैं, 13,200, 20,000 टोटल विड्रोवल है, पर मंद का, 12 महीने का निकालेंगे, और rate बताओ बिटा, सर, rate कैसे बताते हैं, rate ही निकालना है, rate अपन 100 लिख लो, average बूलो, average बिटा, 5.5 अपन में, 12, तो सर, यह जो point है ना, इसको हटा के, अपन 10 कर दिया, और यह 12 से, हमने यह 12 ले लिया, जी, 20 से हमने यह 20 ले लिया, अब solve करते हैं, इधर है जी, आपका 13,200, इस side जो बचा है, वो 200, into का 55, into rate, वैसे आपको पता होना चीए, 20 से इधर भी कट जाता है, इस equal to के दूसरा side भी कट जाता है, लेकिन नहीं समझ मार रहे हैं, तो कोई मसला नहीं है, इसको ऐसे रहने दू, यहां solve करते हैं, 13,200, upon में, 200, into का 55, और इस side बचा है rate, यह 20 से आपकी यह 20 गए, फिर 12 से इसको भी काट दें, 6, तो यह 6 अरे बड़ा, कहां पर, अच्छा हाँ, एक छोटी से mistake, यह 10 मैंने नहीं लिया न, 1000 था वो, 1,0 और कम हो जाता है, फिर यह, चलो इसे मैं थोड़ा से पीछे लेके चलता हूँ, मैं तो पीछे जा सकता हूँ, नहीं, आओ जी, और आजाओ, यह लोग, और पीछे आगे, यहाँ पर solve कर लेते हैं, बड़ा, यह 10 से, यह 10 भी जाएगा न, तो अब क्या बचेगा, यहाँ पर 20, और क्या बचेगा, सिर्फ 55, और क्या बचेगा, बड़ा, यहाँ पर rate, अब इसे solve करते हैं, यह आया जी, आपका 1300, 13200, अब आन में 20, इन टू का 55, और यह rate, सही अब, यह कड़ी गाए सर, अब दो से, आप इसे ले ले, एक पेज ले लेता हूँ मैं पहले, हाँ जी, अब इसे solve करों, बोलो, यह आया rate आपका, अब divide कर सकते हो सर, यह नहीं हो पाएगा यह, हो जाएगा, बताओ कितना आएगा यह, 1320 upon, 110, 0 से यह 0 चले गए, तो कितना आगया बिटा बताओ, जरा यहीं पे बताओ, 11, 11, 11, 12, यह आएगा जी, 22% आगया आपका rate, बताएगा जी, समझ में आई बात यह, बच्चा बड़ी, इदर इदर, इदर, पहले ही बताओ, मुझे एक लेर है, है, ठीक है, हाँ जी, आज़ा, एक बड़ी, दूसरा क्वेशन हमारे पास, कौन से ऐस है, 50, आओ जी, 50 पे आते हैं, calculate the rate of interest on drawings, of Mohan in the falling cases, तीन सिचुएशन में, यहाँ पे बेंटरस्ट और ड्राइंग निकालना है, आजी, जी, question number 50, तो 50 में situation number 1, लिखाव, if the drawing 6000 in the beginning of each quarter, drawing का amount दे दिया है, लेकिन वो हर quarter की beginning का है, तो 4 से multiply करेंगे, तो total drawing आएगा, जी, उसके बाद उन्हेंने बोला, end of each quarter, beginning of quarter बोला, beginning बोला है, तो बिल्टा, beginning में जब बोलता है, तो हमारे कहानी क्या बनती है, beginning में, beginning में बन के आती है, इसमें average period कितने दिन का निकलेगा, बढ़ी बताओ, अरे beginning में 7.5 quarter में, quarter में कितना आता है, 7.5 आता है, end of each quarter होता है, तब कितना होता है, end of each quarter, average period इसके लिए क्या होता है, 4.5 होता है, लेकिन end beginning कुछ भी given नहीं है तो इसके लिए हम six month लेंगे average period अगर कुछ भी date of drawing beginning middle end कुछ नहीं लिखा रहता है तो average period कितना लिया आता है six लिया आता है नहीं नहीं जैसे कर रहे थे अमाउंट तो quarter का मतलब होता है कि चार बार निकाले गए नहीं पैसे सर तो ए वाली situation में आ जाईए पहले question number 50 question 50 अध्यान इधर दे लो ना लाइक बैठे बैठ के बाते हो रही है कुछिन नमर 50 यह पिर से वही सेम फॉर्मूला लगाना है इंट्रेस्ट रॉइंग इस कुषिन में ओल्रेडी गिवेन है वह इंट्रेस्ट रॉइंग फिफ्टीन हंड़ गिवेन है तो हमने यहां पे लिखा जी फिफ्टीन हंड़ड इंट्रेस्ट रॉइंग उसके बाद टोटल अमॉंड की जब बात था ही तो उसने बूला सिक्स थाउजन इन दे बिगनिंग ओफ इज कॉर्टर इज कॉर्टर में अगर सिक्स थाउजन विड्रो हो रहे हैं तो पूरे साल में चार से मंटिप्लाइ करेंगे तब टोटल अमॉंड ऑफ विड्रोवल मालुम चलेगा उसके बाद आईए सर रेट पे क्वेश्चन ने बूला रेट आपको फाइंड आउट करना है तो बही रेट जब निकालना है तो रेट अपन हंडिर लिए तब ही रेट निकल पाएगा परसंटेज में फिर आएंगे सर एवरेज पीरिड बे क्योंकि क्वार्टर है जैसे मैं बताया अभी जब क्वार्टर होता है बिगनिंग ओफ एज क्वार्टर तो एवरेज पीरिड कितना होता सर 7.5 तो यह आगे है सर 1500 इसे अगर मैं सॉल्व करूं तो यह दो जीरो आपके यहां से जा पॉइंट अगर मैं हटा दूँ अपॉंट 10 आता है इससे यह वाला जीरो जा रहा है और यह 12 जो है इसे डिवाइड कर लेंगे सर तो यह आगया जी आपका 10% 10% इस कोशिशन में आपका रेट निकल कर आगया ठीक है से नोट कर लिया है अब भी वाला करके दिखाओ मेरे को जरा एलो बी कर लिया यह थर्ड हुआ चलो पहले सेकंड में अगरवा दूए एक बार बिटे बात है नहीं अमाउंट ओफ इंट्रेस इस कोशिशन में सेकंड में 900 है तो इंट्रेस का आगया जी आपका 900 ड्रॉइंग का अमाउंट इस सिक्स थाउजन अड़ एंड ओफ इच कोर्टर इच कोर्टर विट्रोग कर रहे है चार से मंटिप्लाई करेंगे चाहे बिगिनिंग हो मेडिल हो एंड और तभी टोटल अमाउंट निकलेगा उसके बाद आजए यह से रेट अपान आवरेज पीरिड क्यूंकि मिडल ओफ इच कोर्टर है या एंड उस पर डिपेंड करता है तो इसका मिडल एंड ओफ इच कोर्टर है कितना आया यह 4.5 तो यहां पर आपने 4.5 लेखा और यह पॉइंट को अटा कि अपन में 10 लेग दिया जी आपने अब इसे काट देना है सिर आपने एक दो तीन एक दो तीन जीरो चलेगे और यह 4 से आपका यह 12 त्री टाइमस और 3 से 6 जा रहे है टो टाइमस ठेक है जी तो यह वैल्यू अगर मैं बात करूं तो इतर 900 है और यह 2 x 45 is multiplied by rate और यह हो जाता है सर 90 मंटिपलाई करने से तो भाई हम इसे लिख सकते 900 अपन 90 यह जी रेट और रेट यह कितना आजाएगा सर यह जाएगा सर आपका 10 परसंट वह सौंज में आगए चलेजिए अब लास्ट पॉइंट c if he withdraw 6000 per quarter per quarter withdraw किया beginning middle end कुछ नहीं लिखा हुआ तो date of drawing आपको mention नहीं है जब ऐसा कुछ नहीं होता है तो average period कितना दिन का लेते हैं six month कर तो आएए जी सी पॉइंट यह ऐस है अब interest on drawing is question में आपको given is 1200 total amount के लिए इन्होंने बूला है वो 6000 per quarter है तो पिटा 6000 into 4 तो लेना ही पड़ेगा rate upon 100 और यह आया जी average period में date of drawing given नहीं तो 6 upon 12 इससे अब solve कर लीजिए से यह 0 आपके 2 चले गए और 4 3 is a 12 और 3 2 is a 6 कर दिया आपने तो यहां पर आगे बिटा आपका 1200 यहां आया जी 2 into का 6 और into का rate यह बच रहा है आपका 20 साही बात है 20 into 6 into rate और यह भी 1200 हो गया जी तो 1200 upon में 1200 120 तो यह क्या ऐसा rate रेट इसका भी कितना आगया बिटा यह भी 10% आगया तो यहां तक मैंने सारे questions करवा दिया ठीकिया जी